प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का LKM study और physics math lecturer के इस वीडियो में स्वागत है। यानी दोनों चैनल पे हमारे क्लास 10th class 12th की प्रिपरेशन कराई जा रही है। जिस चैनल पे आपको मन लगे, जो चैनल अच्छा लगे उस पर जाके पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए, आपका फिजिक्स का 2021 का पेपर हुआ था, जिस ईयर में बच्चे प्रमोट किए गए थे और उसी ईयर में जो बच्चे प्री बोर्ड के एग्जाम नहीं दिए थे और फेल हो गए थे, उन्हीं बच्चों का 2021 में एग्जाम हुआ था। तो वही पेपर हम यहाँ पर लेकर आए हैं आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो पेपर है 2021 का है, 70 नंबर का पूर्णांक होता है, 30 नंबर आपके प्रैक्टिकल से मिलते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे इन सभी प्रश्नों को तैयार कर लेना, क्योंकि इन्हीं प्रश्नों से क्वेश्चन आने वाला है इस बार के बोर्ड एग्जाम में। यानी 10 से 15% जो है 2021 के पेपर से आने वाले हैं और same to same model paper यही होगा, ठीक है ना, यही मॉडल पेपर होगा। तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अभी से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत ही ईजी है, क्योंकि 10 से 15% अगर फंस जाएगा ना तो मज़ा आ जाएगा तो दोस्तों, ठीक है। अब मज़ा आ जाएगा तो आप लोग जानते ही क्या होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं किसी पृष्ठ से उत्सर्जित फोटॉन इलेक्ट्रॉन की संख्या निर्भर करती है, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये सारे प्रश्न आप थोड़ा सा आर्सेनिक सिलिकॉन से मिलाने पर उसकी चालकता बढ़ती घटती है, तो आप पढ़े रहेंगे तभी बता सकते हैं। सूक्ष्म तरंगों की आवृत्ति परास क्या होती है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं एक कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स इतना इतना इतना, कुंडली प्रतिरोध प्रेरित आवेश बताइए, ठीक है। और यहाँ पर किसी प्रिज्म के एक वर्णी प्रकाश से गुजरता है तो क्या होता है, एक वर्णी प्रकाश से, ठीक है, तो विवर्तन होता है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे दो समांतर धारावाही चालकों के बीच लगने वाला बल का सूत्र प्रयुक्त चिन्हों के अर्थ बताइए। तो यहाँ पर आप इन सब प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा, सभी लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बहुत ही आसान प्रश्न आए थे 2021। पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या है, 2 माइक्रो कूलाम का आवेश यह 0.2 मीटर की भुजा के एक घन के केंद्र पर स्थित है, तो घन के पृष्ठ से निर्गत विद्युत फ्लक्स की वैल्यू बताइए। बहुत ही इजी है तो दोस्तों, ये पहले चैप्टर की सवाल है। आँख की समंजन क्षमता से क्या तात्पर्य है, ठीक है ना। और ये स्क्रीनशॉट फटाफट लेते जाइएगा, आप लोग हल कर लीजिएगा, क्योंकि 10 से 15% क्वेश्चन इसी से आने वाले हैं। पीएन संधि डायोड का उत्क्रम अभिनत परिपथ बनाइए, धारा वोल्टता के बीच ग्राफ खींचिए, ठीक है ना। और ये सारी चीज़ें आप पढ़ के जाइएगा।
फिर देखिए यहाँ पे वैद्युत चुंबकीय तरंगों के अभिलक्षण लिखिए, कोई परमाणु इतने से इतने, तो इस तरीके से ये क्वेश्चन है। हाँ, हाइड्रोजन परमाणु के लिए बोहर की परिकल्पनाएं लिखिए। और यहाँ पर आप देख रहे हैं सेक्शन डी में आ गया, ठीक है। और सेक्शन डी की भी सवालें एकदम इजी हैं, यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग। चलिए आगे की ओर बढ़ेंगे। अब अनुनादी परिपथ से क्या तात्पर्य है, अनुनाद परिपथ बताइए, अनुनाद की स्थिति में आवृत्ति के लिए सूचक, ठीक है। इस तरीके से ये आपका क्वेश्चन है 9वें चैप्टर का, किरण प्रकाशिकी एवं प्रकाशिक यंत्र से, ठीक है। और इस तरीके से ये आप देख रहे हैं, यह लंबाई से तार एक वृत्ताकार कुंडली बनाई गई, इस कुंडली को बी चुंबकीय क्षेत्र में यदि कुंडली में आई धारा प्रवाहित की जाए तो सिद्ध कीजिए कि इसका अधिकतम बल आघूर्ण तब लगेगा जब कुंडली में केवल एक ही फेरे होंगे। तो ये आपका थ्योरेटिकल है, ये डेरिवेशन है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं, दिखाइए कि we electron volt ऊर्जा वाले इलेक्ट्रॉन से संबंधित the Broglie तरंगदैर्ध्य के लिए लगभग इतना सिद्ध करना है, ठीक है। बहुत ही इजी है दोस्तों ये। और यहाँ पर ये अब नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा आपका, ये तांबे के पृष्ठ पर कार्यफलन W यानी कार्यफलन को W से पृष्ठ पर दृश्य प्रकाश डालने पर क्या इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित, तो गणना कीजिए। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये भूचुंबकत्व क्या है, विभिन्न अवयव क्या है, इन्हें परिभाषित, किरचॉफ का नियम आता है, इससे क्वेश्चन आता है, इसलिए क्वेश्चन तैयार करके जाइएगा डियर स्टूडेंट। मुक्त इलेक्ट्रॉन के अनुगमन वेग से आप क्या समझते हैं, अनुगमन वेग पर आधारित ओम का नियम लिखिए, ये आता है। हाइड्रोजन परमाणु का ऊर्जा स्तर आरेख बनाइए और स्पेक्ट्रम की विभिन्न श्रेणियों का निरूपण कीजिए। तो इन सबको पढ़कर जाना, निश्चित रूप से इस बार फंसने वाला है, ठीक है ना। ये देख रहे हैं <clears throat> दोस्तों, एक चीज़ आपको बता दें, सभी इन प्रश्नों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और तैयार कर लो, ठीक है। अब देखो, सबसे ज़्यादा हार्ड पेपर अगर कोई आता है दोस्तों तो वह है फिजिक्स का, इसलिए इसको थोड़ा हल्के मत लीजिएगा, इसे वजन में लीजिएगा और इसकी तैयारी खूब करके जाओ, नहीं तो रोगे बाद में दोस्तों, ठीक है ना। यहाँ आप देख रहे हैं सभी का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और पूरा पूरा तैयारी करके जाना, ठीक है ना, नहीं तो रोगे, इतना रोगे कि समझ में नहीं आएगा। पीएन संधि डायोड की पूर्ण तरक्की दिष्टकरण की प्रक्रिया परिपथ खींचकर समझाइए। और एक कुंडली 220 वोल्ट, ये भी देख रहे हैं, यानी न्यूमेरिकल यहाँ पे आपको ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं दोस्तों। सौर सेल की रचना तथा कार्यविधि, और ये आपका फिर क्वेश्चन आ गया, ठीक है, यानी न्यूमेरिकल। यौगिक सूक्ष्मदर्शी किरण आरेख प्रतिबिंब समझाइए, आवर्धन क्षमता के लिए सूत्र। व्हीटस्टोन सेतु की संतुलित अवस्था में तो प्यारे बच्चों यहाँ पर देख रहे हैं इसके कुछ कांस्टेंट वैल्यू दिए गए होते हैं, ठीक है ना, और इनको तैयार कर लीजिएगा। ये सारी चीज़ें पहले के ज़माने में नहीं थी, लेकिन अब के ज़माने में जो कांस्टेंट वैल्यू यानी जो कुछ प्रयोग में आते हैं क्वेश्चंस, जैसे आपका जो एक फार्मूला था 12.27 अंगस्ट्राम बटे अंडर रूट बी, वो सिद्ध करने के लिए इसका प्रयोग आएगा, इसलिए ये चीज़ दिया गया है, ठीक है। तो ये सभी पेपर में दिए होते हैं, पहले के ज़माने में नहीं थे, आज से 2-3 वर्ष पहले के सत्र में अब दिया होता है, ठीक है। तो अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।